Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? आज हम बनाने जा रहे हैं chole bhature, जो कि सबके ही फेवरेट होते हैं। बच्चे हो या बड़े, सब लोग बहुत ज़्यादा शौक़ से खाते हैं। तो आज हम बनाएंगे chole bhature. चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले मैं लूँगी 250 ग्राम के करीब सफ़ेद वाले जो छोले आते हैं वो मैंने लिए हैं। इसे मैंने पाँच घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। यहाँ पे हम भटूरे का तैयार करते हैं। या आधा किलो के करीब मैंने मैदा ली है। देखिए आप, मैदा के अंदर मैंने थोड़ा सा हाफ़ टी स्पून के करीब नमक ऐड किया है और एक पैकेट इनो का ऐड किया है। थोड़ी सी मैं शुगर ऐड कर दूँगी। यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच खट्टी वाली दही ली है, इसे भी मैंने इसमें डाल दिया। दो छोटे चम्मच के करीब यहाँ मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है। ये देखिए इस तरह से मैंने इसमें डाल दिया है। अब आप इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथों से, ताकि रिफाइंड अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए, अब हम इसे जैसे आटा गूंदते हैं सेम उसी प्रोसेस से हम गूंदेंगे, लेकिन हमें थोड़ा-थोड़ा इसमें पानी ऐड करना है और एक सॉफ्ट हमें डो तैयार करना है। सॉफ्ट जैसे हम आटा गूंदते हैं। ये देखिए इस तरह से। पानी हम ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे, आप चाहे तो उसकी जगह थोड़ा सा ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। ये हमारा यहाँ पे आटा एकदम रेडी है, तैयार हो गया है। इसमें ऊपर की तरफ थोड़ा सा ऑयल लगा के रख देंगे। ये देखिए इस तरह से, ताकि आटा हमारा सूखे नहीं। उसके बाद यहाँ पे एक गीला कपड़ा लेके इसको अच्छे से हम कवर कर देंगे गीले कपड़े के साथ। ये देखिए इस तरह से, और तकरीबन दो घंटे के लिए इसे छोड़ देंगे फर्मेंट होने के लिए, ताकि अच्छे से खमीर हो जाए। यहाँ पे अब तैयारी करते हैं छोले बनाने की। यहाँ मैंने वन एंड हाफ यानी कि डेढ़ गिलास के करीब पानी डाला है। थोड़ा सा मैं इसमें सॉल्ट ऐड कर दूँगी, नमक। यहाँ मैंने आंवला लिया है, सूखा हुआ जो आंवला आता है, इसे भी मैं इसमें डाल दूँगी। यहाँ मैंने पाँच छः आंवले लिए हैं, और आप चाहें तो टी लीव्स और चाय पत्ती की पोटली बना के भी डाल सकते हैं। यहाँ पे हमने इसे उबलने के लिए रख दिया है। तकरीबन चार सीटी के बाद ये अच्छे से उबल जाएगा। ये देख सकते हैं आप, ये हमारा अच्छे से बॉईल हो चुका है एकदम।
यहाँ पे मैंने प्याज और टमाटर ले लिया, एक बड़ा प्याज जिसका मैंने पेस्ट बना लिया है और दो छोटे टमाटर मीडियम साइज़ के ले लिए, इनको भी मैंने पीस लिया है। यहाँ मैंने कुछ सूखे मसाले लिए हैं और इसमें देखिए लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर है, धनिया पाउडर, आमचूर पाउडर, किचन किंग मसाला, गरम मसाला और छोले का मसाला, ये सब मैंने ले लिया है। आप क्वांटिटी इसकी देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने सूखी वाली जो मेथी आती है उसको मैंने थोड़ा सा भून के रख लिया है। एक चम्मच के करीब मैंने यहाँ तेल यूज़ किया है। इसमें मैं ज़ीरा डाल दूँगी आधा चम्मच। भुन जाने के बाद इसमें हम अपनी प्याज को डाल देंगे, इसका हमने पेस्ट बना के रखा था। प्याज को अच्छे से भून लेंगे जब तक इसका पानी जो है सूख ना जाए। ये देखिए, अच्छे से चम्मच चलाने के बाद इसमें थोड़ा सा मैं इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल दूँगी। इसको भी हम अच्छे से चला देंगे। इसके बाद मैंने टमाटर की जो मेरी प्यूरी थी वो इसमें ऐड कर दी है। यहाँ पे देखिए मसाला अच्छे से भुन चुका है, एकदम पानी भी इसका सूख गया है, एकदम तैयार है। इसके बाद मैं जो मेरे मसाले थे सूखे वाले उसमें डाल दूँगी। दो हरी मिर्च कटी हुई मैंने यहाँ ले ली है। इसके बाद अच्छे से मसालों को प्याज और टमाटर के साथ मिक्स कर देंगे। यहाँ देखिए ये अच्छे से भुन चुका है एकदम, इसका कलर आप देख सकते हैं। इसमें मैं आधा कप के करीब पानी डाल दूँगी। ये देखिए थोड़ा मसाला हमारा भुन चुका है। अब इसने तेल छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। इसमें थोड़ा ही नमक डालूँगी क्योंकि मैंने छोले उबलते वक्त भी डाला था। ये देखिए मसाला तैयार है एकदम। इसमें जो उबले हुए छोले थे इसमें ऐड कर देंगे। थोड़ी बीस मिनट के करीब हम इसे लो फ्लेम पे पकाएंगे, धीमी आंच पे। पानी इसका एकदम सूख चुका है और ये खाने के लिए भी तैयार है। लास्ट में इसके अंदर जो हमारी मेथी थी वो हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए लास्ट में तड़का प्रिपेयर करते हैं। एक छोटा चम्मच हमने ऑयल का लिया है, उसमें जो कश्मीरी लाल मिर्च आती है जो हम कलर के लिए यूज़ करते हैं वो हमने डाल दिया है और ऊपर से छोलों में हम इसको डाल देंगे। ये देखिए इस तरह से आप कलर इसका देख सकते हैं।
चलिए अब हम भटूरे बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ देखिए भटूरे का आटा कितने अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है और अच्छे से इसका खमीर भी उठ गया है। यहाँ पे हमने दो लोई ले ली है आटे की, इसको मैं अच्छे से गोल कर दूँगी। देखिए इस तरह से। अब आप इसके सरफेस पे थोड़ा सा ऑयल लगाने के बाद अच्छे से इसको बेल लेंगे ताकि ये चिपके नहीं। एकदम हल्के हाथ से आपको इसको बेलना है और साइड को अच्छे से पतला कर लेना है। आप कोई भी शेप रख सकते हैं, राउंड कर ले या ओवल शेप कर ले। अब एकदम गरम तेल में आप इसको फ्राई करेंगे। तेल हमें एकदम गरम चाहिए। धीरे धीरे इसको आप प्रेस करेंगे और देखिए ये कितने अच्छे से फूल गया है और इसका कलर आप देख सकते हैं, एकदम गोल्डन ब्राउन कलर हुआ है। और इसके फूलना देखिए कितना अच्छे से ये फूल चुका है। इसी तरह से आप सारे प्रिपेयर कर लेंगे और ये हमारे छोले भटूरे एकदम खाने के लिए तैयार हैं। ये देखिए, आप इसे अचार के साथ खाएं, दही के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसका कलर देख सकते हैं। मेरे चैनल पे जो नए लोग हैं, मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें और मुझे बताएं कि रेसिपी कैसी लगी। आप इसे अपने घर पे बना के enjoy करें और मेरी आने वाली वीडियो को देखते रहें। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।